Hi friends, मैं मनीष। आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ Mercedes Benz C L A two hundred के बारे में। तो उससे पहले आप सबको मेरी तरफ से, हमारी यूट्यूब फैमिली को विश you happy Diwali. आप सभी को हैप्पी दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज के इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ Mercedes Benz C L A two hundred के बारे में। तो आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं इस कार की Engine OIL सर्विस, और साथ ही साथ वीडियो में मेरे को ऑलरेडी काफ़ी कमेंट और जो पहले मैंने वीडियो अपलोड किए थे उसमें काफ़ी कमेंट आए हुए थे, आप कौन सा Engine OIL यूज़ करते हैं, कौन सा Engine OIL filter use करते हैं, या आप हमें नहीं दिखाते। तो मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ कौन सा हम इसमें OIL filter यूज़ करने वाले हैं और किस ग्रेड का हम इसमें Engine OIL यूज़ करने वाले हैं। ओके, तो उससे एक आपको बेहतर आइडिया लग जाएगा कि मैं किस कार किस कंपनी की कार में कौन सा Engine OIL यूज़ करता हूँ। ओके, तो ये कार है Mercedes Benz C L A two hundred. तो इस कार में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इसके Engine OIL को रिप्लेस कर सकते हैं, किस जगह पर लोकेशन है इसके OIL filter की, एयर Filter की, Fuel Filter की। और साथ ही साथ सबसे बड़ा मेन पॉइंट मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसकी सर्विस को रीसेट करने का। सर्विस को रीसेट करने के लिए आपको कैसा भी कोई स्कैनर नहीं चाहिए, कोई लैपटॉप नहीं चाहिए, कोई टैबलेट नहीं चाहिए, कोई स्कैन टूल या कोई सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए। आप बिना सॉफ्टवेयर, बिना स्कैन टूल, बिना लैपटॉप के इसकी सर्विस को रीसेट कर सकते हैं। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखते रहिए। तो करते हैं आज की इस वीडियो को स्टार्ट।
और आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं इस कार की Engine OIL सर्विस, और कम्प्लीटली जितनी भी इसमें सर्विस पार्ट्स होते हैं उनको हम रिप्लेस करेंगे और सर्विस करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस कार का जो किलोमीटर है वो इस जगह पर ही शो कर रहा है। और अभी हम करने वाले हैं इस कार की कंप्लीट सर्विस। तो ये कार है Mercedes Benz C L A two hundred और करेंगे हम इस कार की Engine सर्विस। तो फाइनली फ्रेंड्स, अभी हमने खोला हुआ है इस कार का Engine OIL. तो Engine OIL खोलने के लिए आपको खोलना होता है इसका प्रोटेक्ट कवर। तो ये हमने नीचे की जो सीट गार्ड थी वो हमने खोला हुआ है और इसका जो OIL था वो ड्रेन कर दिया है इसका ड्रेन प्लग खोल करके। तो इस जगह पर लोकेशन है इसके ड्रेन प्लग की। ओके, ये इसका OIL सम्प की जगह से हमने इसका जो OIL था वो ड्रेन कर दिया है। और कुछ लीकेज भी है इस साइड इसका, जो कि है इसका OIL सील लीकेज है। तो इसको हम अभी प्रॉपर नहीं करने वाले हैं क्योंकि अभी हमारे पास जो कार आई हुई है, जो कार अभी आई हुई है वो आई हुई है ओनली सर्विसिंग के लिए। तो अभी हमने इसका जो OIL सम्प का ड्रेन प्लग था उसको खोल करके इसका जो OIL था वो ड्रेन कर दिया है। तो अभी सेकंड स्टेप हम इसमें रिप्लेस करेंगे इसका OIL Filter. तो OIL Filter की जो लोकेशन है वो इस जगह पर है। ओके, तो ये था इसका पुराना OIL Filter जो कि हम रिप्लेस कर रहे हैं, और यह है इसका न्यू OIL Filter जो कि हमने लगा दिया है। और अभी हम इस Filter को फिटिंग करेंगे इस लोकेशन पर। तो अभी फिटिंग करते हैं इसके OIL Filter को। तो ये इस तरीके से आपको इसका OIL Filter जो है उसको फिक्स करना है। और इसके OIL Filter को खोलने के लिए इसकी जो स्पेशल TOOL KIT होती है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है इसकी स्पेशल TOOL KIT, जो कि इसमें सभी प्रकार के सारे स्पैनर का साइज होता है इसके OIL Filter कैप को खोलने के लिए। ओके, तो अभी हम इस OIL Filter को टाइट कर देते हैं और सेकंड स्टेप में हम इसमें रिप्लेस करेंगे इसका एयर Filter. तो इस जगह पर था इसका एयर Filter जो कि अभी हमने खोला हुआ है इसके एयर Filter को।
तो यहाँ पर अभी हम पहले इसमें इसके OIL Filter को टाइट करते हैं। OIL Filter टाइट करने के बाद तो ये OIL Filter आपको इस तरीके से टाइट कर देना है।
अरे वो नहीं OIL ये तो नहीं है, नहीं
तो ये OIL Filter हमने टाइट कर दिया है। ओके, टाइट करने के बाद इसका जो स्पैनर है इसको हम हटा लेते हैं। तो ये टूल है इसका, जिससे आप इसके OIL Filter को इजीली बड़े ही स्टेप तरीके से आप खोल सकते हैं, बिल्कुल सेफ तरीके से। ओके, और यहाँ पर हम फिटिंग करेंगे इसका एयर Filter, ठीक है। और जो इसका Fuel Filter है वो हम रिप्लेस करेंगे इस जगह से। तो ये इस लोकेशन है इसके Fuel Filter की, इस जगह पर। तो यहाँ पर हम रिप्लेस करेंगे इसका ये न्यू Fuel Filter. ओके, तो इस Fuel Filter को खोलने के लिए आपको ये दो पाइप की क्लिप खोलनी होती है, जो कि इस जगह पर है, एक मेन और एक है टैंक से Fuel Fuel Filter के लिए और fuel filter to high pressure pump के लिए। और पीछे की साइड इसका फिक्स है इसका ये Fuel टेम्परेचर सेंसर और वाटर की Fuel कंडीशन सेंसर लगा दी लगा दी। ओके, और यहाँ पर हम टॉपअप करेंगे इसका ब्रेक फ्लूइड। तो इस जगह पर हमने टॉपअप कर दिया इसका ब्रेक फ्लूइड। और यहाँ पर हम टॉपअप करेंगे इसमें कूलेंट, इसमें कूलेंट, इस जगह पर हम कूलेंट को टॉपअप करेंगे। तो इस जगह पर हम इसमें कूलेंट को टॉपअप कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम कूलेंट को टॉपअप कर दिया है। और टॉपअप करने के बाद अभी फिटिंग करेंगे हम इसका एयर Filter इस जगह पर। ओके, और नीचे जो ड्रेन प्लग है इसको टाइट कर देते हैं। तो कम्प्लीटली अभी हमने इसका जो OIL Filter था वो फिटिंग कर दिया है और अभी हम इसमें रिप्लेस कर रहे हैं इसका एयर Filter और इसका Fuel Filter. तब तक हम इसमें फिलिंग करते हैं इसका Engine OIL. तो ये है इसका Mercedes जेन्युइन पार्ट, जो कि है Mercedes Benz genuine engine oil. तो ये है फाइव डब्ल्यू फोर्टी, ये इसका Engine को OIL का कोड है और इस जगह पर ब्रांडिंग है इसमें Mercedes Benz. ओके, तो ये ओरिजिनल Engine OIL जो कि अभी हम फिलिंग करने वाले हैं इसमें। ओके, तो ये साइड आप इसकी एम आर पी भी देख सकते हैं। और मेरे को वीडियो में काफ़ी कमेंट भी आए थे कि आप Engine OIL कौन सा डालते हैं। तो जो कार के लिए जो रिकमेंड होता है Engine OIL, हम वही Engine OIL इसमें यूज़ करते हैं। ओके, तो ये है फाइव डब्ल्यू फोर्टी और M B two two nine point five इसका कोड। तो इस Engine OIL को हम फिलिंग करेंगे इस जगह पर। तो ये लोकेशन है, इसमें Engine OIL फिलिंग करने के लिए इस कैप को खोलेंगे और इस जगह फिलिंग कर देते हैं इसका Engine OIL. तो इस जगह पर हम फिलिंग कर रहे हैं इसमें Engine OIL.
तो ये इस तरीके से आपको इसमें जो Engine OIL है वो फिलिंग कर देना है। तो Engine OIL फिलिंग करने से पहले आपको इसका OIL Filter चेंज करना है और इसका जो ड्रेन प्लग है उसको अच्छे से टाइट कर देना है। ओके, और यहाँ पर आपको काफ़ी स्लोली स्लोली आपको इसमें Engine OIL फिलिंग करना होता है। तो अभी हमने इसमें जो Engine OIL था वो फिलिंग कर दिया है। ओके, और यहाँ पर हम लगा देते हैं इसका OIL कैप। तो इसको भी हम अच्छे से क्लीन करके और इस एरिया को अच्छे से क्लीन करके इसके कैप को लगा देते हैं। तो यहाँ पर आपको जो टोटल इसमें Engine OIL डालना होता है वो आपको डालना होता है एट लीटर, यानी कि टोटल Engine OIL इसमें आपको टॉपअप करना होता है। तो इस जगह पर था इसका OIL Filter और जो ड्रेन प्लग की लोके, लोकेशन थी वो है इस जगह पर। ओके, तो करते हैं इसको फिटिंग। बाकी का इसका एयर Filter और इसका Fuel Filter और OIL लेवल चेक करने के लिए ये लोकेशन है इसके डिपस्टिक, यानी कि इसके OIL लेवल गेज की। तो, तो फाइनली फ्रेंड्स करते हैं इस कार को स्कैन। तो यहाँ पर हम डायग्नोस करने से पहले सबसे पहले हमें कार को Engine को ऑफ रखना है, इग्निशन स्विच ऑन होना चाहिए। और इस जगह पर लोकेशन है इसके ओ बी डी पोर्ट की। तो यहाँ पर आप ओ बी डी पोर्ट इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी मैंने इसका जो ओ बी डी पोर्ट था वो उसमें कनेक्ट किया हुआ है। और ये है मेरा स्कैन टूल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है इस कार का विन नंबर, जो कि है vehicle identification number W D D double one seven three zero. और यही सेम नंबर आप देख सकते हैं इस जगह पर मेंशन किया हुआ है इस साइड में। और अभी सबसे पहले हम इसका डोर है उसको भी क्लोज कर लेते हैं। तो करेंगे हम इसको ओके। तो बाहर की नॉइज़ भी काफ़ी आ रही है। तो अभी इस, इसका जो ग्लास है ये हमने क्लोज कर दिया है। तो यहाँ पर हम लेते हैं इस कार की हेल्थ रिपोर्ट। ओके, तो quick test, okay, ignition switch on है, ऑन होना चाहिए, ऑन है। Okay, health report start. तो जितने भी इस कार में कंट्रोल मॉड्यूल फिटिंग है अप्रॉक्स, जैसे कि मान लीजिए E C M engine control module, T C M transmission control module, F S C U यानी कि Fuel पंप इलेक्ट्रॉनिक्स, तो यहाँ पर आप देखते हैं tyre pressure monitoring system okay है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम ओके है, इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग ओके है, इलेक्ट्रॉनिक पावर ब्रेक ओके है, डिस्टेंस कंट्रोल मॉड्यूल इसमें एक्टिवेटेड नहीं है। Okay, multi function control unit इसमें इक्विपेड नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक इग्निशन लॉक, यानी इग्निशन लॉक आप समझ गए, जिस जगह पर मैंने इसमें की को इंस्टॉल किया हुआ है ये इसका इलेक्ट्रॉनिक इग्निशन लॉक है। ओके, तो ये सारी चीज़ें अभी इसमें स्कैन हो रही हैं और साथ ही साथ इसमें हम स्कैन कर रहे हैं इसका engine कंट्रोल मॉड्यूल। बैकअप कैमरे में एक फॉल्ट आया हुआ है, सेम बॉक्स फ्रंट उसमें भी एक फॉल्ट आया हुआ है। तो मैंने ऑलरेडी पहले भी सेम बॉक्स पर एक वीडियो बनाया हुआ है Mercedes के लिए, जिसमें भी प्रॉब्लम आया था, इसका एसी ऑन नहीं हो रहा था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो जाके आप उस वीडियो को भी चेकआउट कीजिए, Mercedes की प्लेलिस्ट में वो वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है। ओके, और ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक शेयर हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी हम कम्प्लीटली इसको पूरा डायग्नोस करेंगे। डायग्नोस करने के बाद में जो भी इसमें फॉल्ट कोड है उसको पूरा हम क्लियर करेंगे। क्लियर करने के बाद मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप इसकी Engine की सर्विस को रीसेट कर सकते हैं एक मैनुअल स्टेप से। और जो इसकी सर्विस रीसेट होती है वो ओनली स्टीयरिंग व्हील से ही हो जाती है। आपको इसके लिए कोई भी कैसा भी कोई स्कैन इस स्कैन टूल की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप मैनुअली इस सर्विस को रीसेट कर सकते हैं बिना किसी स्कैन टूल की हेल्प से। ओके, तो अभी हम करेंगे इसकी सर्विस को रीसेट। तो सतहत्तर परसेंट ये अभी इसमें जो प्रोसेसिंग प्रोग्रेस हो चुका है। तो यहाँ पर अभी हमें थोड़ा सा वेट और करना है इसमें। और सर्विस रीसेट करने के लिए जो प्रोसीजर है वो आप बड़े ही थोड़ा ध्यान से देखिए, काफ़ी स्टेप बाय स्टेप आपको एक एक स्टेप से आपको इसमें प्रोसीजर कंप्लीट करना होता है। अगर आप उसको रॉन्ग तरीके से करते हैं तो वो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सारे स्टेटस आ चुके हैं, जो जो फॉल्ट कोड हैं ये आ चुके हैं। ओके, तो यहाँ पर हम आपको फॉल्ट रिपोर्ट लेकर के भी चेक कराते हैं। तो बैकअप कैमरे में क्या फॉल्ट है, the reverse camera has been a malfunction, there is internal fault. तो इस कैमरे के अंदर इंटरनल फॉल्ट आ चुका है, जिसकी वजह से इसका जो कैमरा है वो हमें रिप्लेस नहीं करना पड़ेगा। ओनली ये फॉल्ट कभी किसी पानी जाने की वजह से या कोई वाइंडिंग हार्नेस की कोई लूज सर्किट की वजह से ये प्रॉब्लम इसमें आई हुई है। और Fuel लेवल सेंसर जो कि वॉशर फ्लूइड लेवल का है माल फंक्शन है, उसके अंदर भी लेवल टू लो शो कर रहा है वो। तो यानी कि जो वॉशर होता है, जो विंड स्क्रीन वॉशर जो होता है, जो वाइपर चलते हैं तो उस टाइम पे जो पानी आता है ग्लास के ऊपर, उसका जो मोटर है, जो लेवल सेंसर है, वो लेवल सेंसर में भी कुछ प्रॉब्लम आया हुआ है कार्बन की वजह से। ओके, तो अभी हम इस दोनों फॉल्ट को हटा देंगे तो दोनों फॉल्ट अभी यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि अगर ये फॉल्ट एक तरीके से परमानेंट डी टी सी होती है, यानी परमानेंट फॉल्ट होता है जो कि उस फंक्शन को रिपेयर करने के बाद ही जाएगा। ये वो वाला फॉल्ट नहीं है, ये फॉल्ट ऐसा है कि जैसे मान लीजिए अगर मैंने कभी इसकी अगर एयर Filter असेंबली खोली और उसका फॉल्ट कोड आ जाता है तो फॉल्ट कोड आपको डिलीट करना पड़ता है, इसलिए ये कारों में डायग्नोस करना पड़ता है उस फॉल्ट को क्लियर करने के लिए। लेकिन अगर हम इसको डायग्नोस नहीं करेंगे तो ये फॉल्ट कोड आगे चल के बना रहेगा और उस मेमोरी को हैंगिंग करेगा। ओके, तो इसके लिए ये हमें इसकी फोर्ड मेमोरी है, इसको क्लियर करना ज़रूरी होता है। तो अभी हमने यहाँ पर जो इसका फोर्ड कोड था वो क्लियर कर दिया है और यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ओके। तो यहाँ पर जो डी टी सी था ये देखिए सारा फोर्ड कोड जा चुका है, अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब नेक्स्ट स्टेप हमारा स्टार्ट होता है सर्विस को रीसेट करने के लिए। तो यहाँ पर आपको सर्विस रीसेट करने के लिए क्या करना है, सबसे पहला सिंपल सा स्टेप है, इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर पर आपको ओडोमीटर शो होना चाहिए। ओडोमीटर शो हो रहा है, इग्निशन स्विच ऑन है, ये आपको ऑफ करना है पूरा कंप्लीट। ये मैंने कम्प्लीटली स्विच ऑफ कर दिया, चाबी मेरे हाथ में है इसकी की। अब मैं इसकी की को यहाँ पर ऑन इस जगह पर लगाऊंगा। तो आप इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर पर जैसे ही आप देखेंगे यहाँ पर एयरबैग का लाइट ऑन होगा, ये एयरबैग का लाइट ऑन होता है। उसके बाद आपको क्या करना है, जिससे आप फ़ोन को पिकअप करते हैं यानी कि फ़ोन उठाने वाला जो बटन है राइट साइड में, इसको प्रेस करना है और साथ ही साथ आपको इस ओके के बटन को, दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करना है। अभी मेरे हाथ में कैमरा है, मैं इसको एक बार आपको प्रेस करके चेक कराता हूँ ये किस तरीके से आपको प्रेस करना होता है। तो मैं कोशिश करूँगा आप इसको एक बार देख पाएँ।
तो यहाँ पर आपको इग्निशन स्विच ऑफ करना है।
दिखाना।
इसको मैंने की को ऑन किया, एयरबैग लाइट ऑन है, तो हम यहाँ पर ओके और फ़ोन पिकअप बटन दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे। तो जैसे ही आप इन दोनों को पाँच सेकंड के लिए प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से डाटा आ जाता है, जो कि आता है vehicle data, roller test, pad replacement, okay data है। तो अभी हम इसको क्या करेंगे, ओके करेंगे इस जगह से। यहाँ से जैसे ही हम इसको ओके करते हैं तो यहाँ पर इसका पूरा जो डाटा है वो शो करने लगता है, जो इसके अंदर Engine फिटिंग है या जिस कंपनी का इसके अंदर सिस्टम फिटिंग है। जैसे कि इसमें ये बॉश का सिस्टम फिटिंग किया हुआ है, ये इस कार का पूरा चेसिस नंबर, फ्रेम नंबर, सारे डाटा इसके अंदर आ जाते हैं। ये इस कार का Engine नंबर और कौन सा Engine इसके अंदर फिटिंग है, ये आप Engine नंबर भी देख सकते हैं। ये इसका व्हीकल इन्फॉर्मेशन है पूरी कंप्लीट, और ये इसका विन नंबर है, के नंबर, ये इसका fuel level sensor, can level, okay. तो अब आपको क्या करना है, इस जगह से आप इसका व्हीकल डाटा यहाँ से हम इसको रिप्लेस पीछे रिटर्न कर देते हैं। तो आपको जाना है इसमें असिस्ट प्लस सबसे नीचे वाले पे, इसको आपको इस जगह से ओके करना होता है। जैसे ही आप ओके करेंगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट डिस्प्ले शो करेगा सर्विस डाटा। तो सर्विस डाटा पर अगर आप क्लिक करेंगे, आप इसको ओके करेंगे तो यहाँ पर जो सर्विस पहले हुई हुई थी वो इसका वर्कशॉप कोड यहाँ पर शो करेगा, service code B three show करेगा, कितने दिन इसमें बाकी हैं और कितना माइनस अभी बाकी है, ये सारा रिकॉर्ड इसमें दिखाता है। ये पहले का रिकॉर्ड है और जो अब आपको रीसेट करना है इसके लिए आपको इसको फुल सर्विस पर रीसेट करना होता है। फुल सर्विस पे जाने के बाद आपको इसको करना है कंफर्म फुल सर्विस। हम इसको ओके करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर ये इसका OIL का ग्रेड है ये, okay, service caring out yes, या
और आपको फिर से सर्विस डाटा चेक करना है। ओके, ये आप देख सकते हैं ये इसका वर्कशॉप कोड है, सर्विस कोड आ चुका है इसमें A nine three sixty five day, यानी कि एक साल तीन सौ पैंसठ दिन के लिए ये इसमें जो सर्विस है वो रीसेट हो चुकी है और पंद्रह हज़ार किलोमीटर के लिए फिर से। और ये इस तरीके से आप इसकी जो सर्विस है उसको रीसेट कर सकते हैं। तो उस तो इस तरीके से हमने कर दिया है इस कार का सर्विस रीसेट और यहाँ पर हमने कम्प्लीटली इस कार की जो सर्विस थी फाइनल कर दी है। और अब मैं आपको कार को स्टार्ट करके चेक कराता हूँ इसको बैक करके। ये देखिए अभी इसका किलोमीटर, तो पहले जो इग्निशन ऑफ करके जो ऑन करने पर जो मैसेज आ रहा था सर्विस, वो मैसेज जा चुका है। अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कार में। ओके, तो यहाँ पर जो टी पी एम एस का साइन आ रहा है इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम इसका टायर प्रेशर चेक कराएंगे, क्योंकि किसी ना किसी एक टायर में इसका जो प्रेशर है वो कम होगा तभी टी पी एम एस का साइन आता है इसमें। और इसको रीसेट करने के लिए भी आप इसको मैनुअली रीसेट भी कर सकते हैं। ओके, तो कम्प्लीटली कार स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। ओके, तो अभी हमने कार स्टार्ट कर दी है और कार में कैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमने की है इस कार की कंप्लीट सर्विस। तो सर्विस में हमने आपको बताया किस तरीके से आप इसकी सर्विस को रीसेट कर सकते हैं, किस तरीके से आप इसके OIL Filter को रिप्लेस कर सकते हैं। Engine OIL हम इस जगह से फिलिंग किया था, कूलेंट हमने इस जगह से फिलिंग कर दिया है, ब्रेक OIL हमने इस जगह से फिलिंग कर दिया है और इस जगह पर फिटिंग किया है इसका एयर Filter, इस जगह पर फिटिंग किया है हमने इसका Fuel Filter. ओके, तो कम्प्लीटली कार पूरी कंप्लीट हो चुकी है, अब कैसी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay friends, thanks for watching. और साथ ही साथ हमने यहाँ पर फिटिंग कर दिया इसका Engine प्रोटेक्ट कवर।